अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो सबसे पहले तो एक सवाल है पिटारा से, ये जो रोज़ आके नाश्ता बताती है कि मैं आज ये खा रही हूँ, पराठे हैवी हो गए हैं, कभी बोलती है ये हैवी हो गया है, वो हैवी हो हो गया है, कभी बोलती है मैं नाश्ता नहीं कर रही हूँ, वो वजन बढ़ रहा है। तो पिटारा एक बात बता, तेरे से पूछता कौन है कि तू नाश्ता क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है, क्या शुरू की, क्या बंद कर दी? हाँ, तू अपने आप को इतना इम्पोर्टेंस क्यों समझती है? अगर तुझे बताना है ना, व्यूज़ चाहिए तो कौसर के बता, तुझे व्यूज़ आएंगे, क्योंकि तेरे चैनल है ना कौसर से ही चलता है। और दूसरी बात कि अगर के तुझे ऐसा लगता है कि हाँ ये तो डेली की रूटीन है, शेयर करना चाहिए डेली की रूटीन में, तो फिर गोचू का भी किया कर, बच्चों का भी किया कर, जितने घर में मेंबर है सबका किया कर। लेकिन नहीं, तू अपने आप को ना कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंस समझती है, आके बताते रहती है मैं ये खा रही हूँ, ये बंद कर दी, वो हैवी लग रहा है, वो छोटा है, ये बड़ा है। मतलब कि बस कर दे पिटारा, तो इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है जितना तू अपने आप को समझती है, बेशरम कहीं की। अच्छा बेशरम मैंने इसको क्यों बोली, अभी इसका ना आप लोग आगे, अ, थंबनेल देखो, तीन दिन का थंबनेल आप लोगों को मैं इसका दिखाती हूँ, आप लोग खुद देखो और पता चलेगा ये कितनी बेशरम औरत है। ये देखो तीन दिन से इसने बच्चों को कंटेंट बना के रखी है, सिर्फ और सिर्फ बच्चों के ऊपर बात कर रही है, जानबूझ के कर रही है ताकि फिर बच्चों पे बात होए और ये सिंपैथी लेने बैठ जाए। गोचू आए, वीडियो बनाए और बोले कि मेरे बच्चों पे बात हो रही है, हालांकि बच्चों पे कोई बात नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं हो रही है, लेकिन ये औरत जानबूझ के बच्चों को कंटेंट बनाई है। बस यही है इसकी हरकत है, यही इसका गिरा हुआ पन है कि ये अपने ही बच्चों को नहीं छोड़ती है, उनका ही कंटेंट बनाते रहती है। अब लोग बात करेंगे तो फिर आ जाएंगे सिंपैथी लेने के लिए। बस घटिया औरत तो यही कर सकती है, इसीलिए बोली तुझे शर्म आनी चाहिए, डूब के मर जाना चाहिए। इसको इतना भी होश नहीं होता है कि इसके घर में कौन सी चीज़ कहाँ है। ऐसे तो बड़ी मेरी जान, मेरा मम्मा, मेरा बच्चा, पता नहीं क्या क्या बोल के इतना लाड़ जताएंगी मेरी शहजादी ये वो। आयत बोल रही है पिंक कलर का टिफिन चाहिए, तो बोल रही है अभी मिल नहीं रहा है, पता नहीं कहाँ रख दिया है, मिलेगा तो दूंगी। वाह पिटारा, तेरे को तो होश ही नहीं होता है कि कौन सी चीज़ कहाँ है कहाँ नहीं है। वैसे जो तू चप्पल दिखा रही है कि बारिश में बहुत गंदी हो गई थी, ये धुल दिए है, ये सूख गई है, इसको तू कहाँ बिठा के पिना रही है? डाइनिंग टेबल पे, है ना, जहाँ पे रोटी रखी जाती है, जहाँ पे रिस्क रखा जाता है, जहाँ पे अनाज रखा जाता है, वहां पे बैठ के बिठा के तो उसको चप्पल पिना रही है। ये तेरी औकात है ना पिटारा। इतना याद रखना, जितनी तू ये गंदी हरकतें करती है ना, दाने दाने को तरस जाएंगी। ऊपर वाले की लाठी पड़ी ना तो तू दाने दाने को तरसेंगी पिटारा। ये सारी गंदी हरकतें करके लोगों को सिखा रही है कि ऐसी घटिया हरकतें किया करो। जहाँ पे खाना खाते हैं वहां पे बैठ के बम रख के बिठाओ, वहां पे बिठा के चप्पल पहनाओ। लानत है तेरे ऊपर घटिया औरत।
वैसे जब ये टिफिन खोल के आयत को दिखा रही थी, वहीं पे इसके भाई की छोटी सी लड़की खड़ी थी, हसरत भरी निगाहों से देख रही थी। मुझे समझ नहीं आता है कि पिटारा बता रही है कि मेरे दोनों बच्चे स्कूल गए, तीसरी के बारे में तो अभी बात करेंगे आगे। दोनों बच्चे स्कूल गए, तीसरी को ट्यूशन भेज रही थी, टिफिन दे के भेज रही थी, लेकिन वहीं पे आप लोग देखो कि नज्जो की दो बेटियां वो इधर पे लेके बैठी है, मतलब उनके स्कूल का कुछ नहीं, उनकी पढ़ाई का कुछ नहीं, खुद के घर के नौकरों के लिए, खुद के आराम के लिए, खुद के घर के काम के लिए दूसरों के बच्चों के स्कूल के खाड़े, स्कूल का नुकसान करा के ये दूसरों को अपने घर में नौकर बना के बिठाई हुई है। देख लो कितनी घटिया औरत है ये, ठीक है। और जब ये गई है गाड़ी में आयत को बिठाने, तो बच्चों को बोल रही है रात को आप थे नहीं, इतनी तेज बारिश हुई है, दरवाजा बज रहा था तो मैं डर गई, मैं डर रही थी। एक बात बता पिटारा, कौन सा दरवाजा बज रहा था? वो जो तू रूम बताती है, बच्चों का रूम है ना, जहाँ पे तूने बेड लगाई है ऊपर नीचे का, तो उसका दरवाजा तो निकलता ही सीढ़ी के पास है, तो दरवाजा कैसे बज रहा था, तू कैसे डर गई? मीन्स के तू गैलरी वाले रूम में सोती है, गैलरी में से हवा आ रही थी, वहां का दरवाजा बज रहा था, तू खुद अपनी पोल खोलती है। अगर ये बच्चों के रूम में सोती है, गोचू को बोल रही है कि आप नहीं थे, दरवाजा बज रहा था, मुझे डर लग रहा था। मीन्स के गोचू वही था, गोचू बच्चों के रूम में सोया हुआ था और तू वो रूम में सोई हुई थी जहाँ पे गैलरी का दरवाजा है, और तू हमेशा वहीं सोती है किसी और के साथ। जाहिर सी बात है, जो रूम में बच्चे सोते हैं ना, वहां पे बाहर की कोई हवा नहीं आती, तो वहां का दरवाजा बजने का तो सवाल ही नहीं उठता है, वहां का दरवाजा निकलता ही सीढ़ी के साइड है। तो यहाँ से पिटारा तेरी चोरी पकड़ी गई। तू कितनी बड़ी फ्रॉड और झूठी औरत है। तू दिखाती है मैं बच्चों वाले रूम में सोती हूँ, लेकिन तू वहां नहीं सोती, तू सोती है गैलरी वाले रूम में, जहाँ पे तूने अपना रूम सजाई है, नया फर्नीचर रखी है, तू वहां पे सोती है। और आज तूने खुद अपनी पोल पट्टियां खोल दी। और ये दरवाजा बजरा वाला जो क्लिप है ना, वो मैं डाल दूंगी एस रिएक्शन पे, आप वहां जाके देख लेना। मैं इतने टाइम से बोल रही हूँ कि ये औरत वहां सोती है, ये औरत यहाँ पे सोती ही नहीं है, ये झूठ बताती है कि देखो मैं यहाँ पे सो रही हूँ, ये नहीं सोती है। मैं पचास बार बोली हूँ, लेकिन लोगों को नहीं यकीन आता था। अब आप लोग खुद सुन लेना जाके वो वॉइस, और जो जो बातें मैंने बोली हैं उसके ऊपर गौर करना, आप लोगों को खुद समझ आ जाएंगी कि जो बातें मैं करती हूँ ना वो सब हंड्रेड परसेंट सही होती है। और फिर इनके ही वीडियो से ना सच्चा साबित भी मुझे करते हैं ये लोग। वैसे कितने दिन हो गए पिटारा लहसुन बताए जा रही है, कभी अ, कौसर छील रही होती थी, तो कभी अनीता, तो कभी रमजान, तो कभी हलीमा, तो कभी गोचू।
अब ये बता रही है कि अनीता भाभी और हलीमा लहसुन छील रहे हैं, लेकिन एक बार भी पिटारा ने ये नहीं बताई कि मैं भी लहसुन छील रही हूँ। मतलब कि घर में सब नौकर है, एक यही है जो कुछ काम नहीं करती है। उसके बाद में भी बोलती है हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, मेरे पास टाइम नहीं होता है, बहुत काम है, बहुत जिम्मेदारियां हैं। लक दी लानत है पिटारा तेरी जवानी के ऊपर, जो किसी काम की नहीं है सिवाय मर्दों के। मर्दों के अलावा ना तो किसी काम की नहीं है। घर की कोई चीज का तुझे अता पता नहीं होता है। बच्चे जब टिफिन मांगेंगे तो बोलती है पता नहीं कहाँ रख दिए, ढूंढना पड़ेगा। अब ढूंढेंगी नहीं, नया लेके आएंगी, लेकिन ढूंढेंगी नहीं। ना तो इसको पता है और ना ही कोई चीज का इसको होश रहता है। ना घर का कोई काम करती है, ना बच्चों के ऊपर तवज्जो देती है। कोई चीज में ये औरत अच्छी नहीं है, फिर भी लोग इसको सिंपैथी देते हैं। लानत उन लोगों के ऊपर भी। और उसके बाद में जाके बेशरम दिखा रही है पहले तो कि ये लहसुन साफ कर रही है, उसके बाद दिखा रही है भाभी ने पाए बना दिए, फिर बहाना कर रही है कि मुझे तो आता नहीं है, अम्मा थी तो अम्मा बना देती थी, भाभी आई है तो भाभी बना रही है, मुझे आता नहीं है, वैसे कोशिश करूंगी तो बना लूंगी, लेकिन नहीं मैंने नहीं बनाई। ऐसे बोल रही है जैसे रोज तो तू ही खाना बना रही है, तू ही घर के काम कर रही है, भाभी आई तो बनाई है। वाह, जैसे खुद ऐसे रोज खुद ही बनाती है। कोई काम तो बता दे पिटारा कि मैं करती हूँ या मैं की हूँ। प्रॉपर अपने घर की जिम्मेदारी तेरे ऊपर है और तू कभी ले भी नहीं सकती है पिटारा, क्योंकि है ना तेरे अंदर वो चीज ही नहीं है। तू सिर्फ और सिर्फ अय्याशी करने के लिए है ना, तुझे वही आता है और कुछ नहीं आता तुझे। बेशरम औरत है तू। वैसे पिटारा झूठ बोलती है, लेकिन कभी-कभी ना बच्चे इसको एक्सपोज कर देती है। इसने बोली कि मेरा बच्चा दो बजे का ट्यूशन गया हुआ है, दो बजे का, और मतलब ये जताना चाहती थी कि शाम हो गई है और दो बजे का वो ट्यूशन गई हुई है। और फौरन तैयबा ने बोल दी कि दो बजे वो ट्यूशन गई है, दो बजे अभी हम लोग आ रहे हैं। मतलब पिटारा बोलने से पहले सोचा तो कर कि तू क्या बता रही है। दो मिनट पहले बता रही थी कि मैं न, दो मिनट बाद बताई है कि मैं नमाज पढ़ के बैठी हुई हूँ। अच्छा पिटारा, नमाज पढ़ी तूने, दिखाई नहीं है, लिपस्टिक लगा के नमाज पढ़ रही थी, नमाज याद आ गई तुझे? क्यों, क्या हो गया? क्यों अल्लाह कार्ड खेलना शुरू कर दी? क्यों अल्लाह याद आ गया? तेरे सपोर्टरों की वजह से तेरी फिर से पोल पट्टियां खुल रही है, है ना? फिर से गंदी हो रही है तू, फिर से साबित हो रही है कि तूने क्या कांड की थी, सलमा सच्ची थी, तू झूठी थी, है ना? ये सब पोल पट्टियां खुल रही है। वापिस से दुपट्टा सर पे आ गया, वापिस से जान नमाज याद आ गई। ऐसे ऐसे टाइम पे ना ये रिलीजन कार्ड बहुत खेलती है, बहुत खेलती है, अपने आप को मासूम बताना। जो टाइम पे ये मुद्दा आया था तब तो इसने sabaibrahim को कॉपी कर ली थी कि मैं पर्दा करूंगी, मैं पर्दा कर रही हूँ, और अभी फिर से शुरू हो गई।
प्रूफे लग रहे हैं ना, तो इसको नमाज याद आ गई, लिपस्टिक लगा के, हाँ क्या लिपस्टिक लगा के नमाज याद आई है। वैसे एक बात बता पिटारा, ये जो तूने बताई है कि मेरे सर में दर्द होता है, ये होता है, वो होता है, तो यहाँ पे किसी ने तुमसे पूछा था कि तुम्हारे सर में दर्द है कि नहीं है? मतलब कि ये मुद्दा निकालने के पीछे भी इसका कोई ना कोई मकसद है। आप लोगों को पता ही है कि ये औरत है ना, कोई भी बात है ना ऐवें ही नहीं करती है, इसमें उसका कोई ना कोई फ़ायदा रहता है, कोई ना कोई इसका, अ, आगे वाला गेम रहता है, जिसके वजह से ना ये सारा कुछ ये करती है। अब एंड में इसने जो बोली है ना, उसकी वजह से ना इसने पहले ही अपनी बीमारी बता दी कि मैं तो बीमार हूँ, मेरे सर में बहुत दर्द है, देखो मैंने गोलियां खाई हुई हूँ, ताकि लोग है ना इसको बैड कमेंट ना करे, इसको ट्रोल ना करे, बोले हाय हाय बेचारी के सर में दर्द था ना, तबीयत ठीक हो जाने तो उसके बाद सवाल कर लेंगे। बहुत अच्छा गेम खेलती है पिटारा, लख दी लानत है तेरे ऊपर। हो गया सर में दर्द शुरू, हाँ जानमाज याद आ गई। जो वीडियो में तूने इतनी घटिया हरकत दिखाई है उसके अंदर तू जानमाज दिखा रही है, सर का दर्द दिखा रही है। क्या समझती है तू कि ऑडियंस बेवकूफ़ है, उनको समझ नहीं आ रहा है कि तू क्या गेम खेलती है। भले ही ऑडियंस को समझ आती है कि नहीं आती है, लेकिन है ना मुझे बहुत अच्छे से समझ आती है कि तू क्या गेम खेलती है। वैसे तो तेरी आंखों में भी बड़ी तकलीफ थी, याद है इसकी आंखों की तकलीफ? आंखों में इंजेक्शन लगने वाला है, डॉक्टर ने बोला है आंखों में इंजेक्शन लगाओ। वो कभी ये, अ, ब्लैक वाले चश्मे पहन रही होती थी, तो कभी ये बोल रही होती थी मुझे रात को नजर नहीं आता, और अब देखो गाड़ियां ले लेके निकल जाती है। इसकी वो परेशानी अपने आप ऑटोमेटिकली खत्म हो गई है ना, अपने आप ही इसकी आंखों की जो तकलीफ थी ना वो खत्म हो गई। भाई को बुला के यहाँ पे रखी हूँ, डॉक्टर ने मना किया है कि किचन में नहीं जाना, तुम्हारी आंखों में तकलीफ है। अब नहीं है पिटारा वो तकलीफ। वाह भाई वाह पिटारा, बड़ा ही चालू है तू, और बड़ी चालबाजी करती है, बड़े ही गेम करती है। तुझे क्या लगता है कि तेरी ये सब गेम न्यू है? नहीं नहीं, ये सब गेम पुरानी है और हमें अच्छे से पता है कि तू गेम कर रही है। अच्छा घर का तो खैर एक भी काम वाम कुछ नहीं करती है, बच्चों को लेने के लिए चली गई है गाड़ी लेके। अगर के गोंचू कोई और काम से गया होता ना, ये गोंचू को काम छुड़वा के बुला के बच्चे लेने भेजती, लेकिन नहीं, गोंचू इसी के कोई ना कोई काम से गया होगा, बाइक लेके वो गया हुआ था और इसने ही भेजी थी, वरना तो गोंचू कार लेके जाता। जब इसको खुद को ही जाने का था कंटेंट बनाने के लिए, तो इसने गोंचू को बोली कि मैं जाऊंगी बच्चे लेने के लिए, तो तुम बाइक लेके चले जाओ, ये ये काम करके आ जाओ, दिखाना कुछ लेकिन करना कुछ और काम। और फिर आने के बाद में ऐसे जता रही है कि नहीं मैं गाड़ी तो चला लेती हूँ ना, लेकिन मेरी तबीयत ठीक नहीं है ना, मेरा सर दुख रहा है ना, मतलब ऐसे जता रही है, पता नहीं कितना बड़ा काम कर लिया, और दिखा भी नहीं रही है कि हाँ मैंने ही गोंचू को भेजी थी कोई काम से। मतलब कि इतना ये कामचोर औरत है और ऐसे जताती है जैसे सारी जिम्मेदारी ही खुद निभा रही है। और दिन में निकली थी बच्चों को लेके वहां से और रात में घर पे पहुंची है, क्योंकि इसको कहीं और भी जाना होगा जो कि इसने दिखाई नहीं, और दिखा ये रही है कि मैं बच्चे लेने गई थी। पिटारा तो कितनी चालू है ना, बहुत अच्छे से जानती हूँ तुझे।
बाकी पिक्चरों की बात कर रही थी कि मैंने पिक्चर निकलवाई थी ये वाली, तो ये पिक्चर देखो। आ, मैंने हस्बैंड को बोली थी कि तुम कराची जा रहे हो तो एक यादगार रहना चाहिए, तो चलो पिक्चर क्लिक कराते हैं। पिक्चर दिखा के बोल रही थी कि ये पिक्चर मैंने याद के लिए क्लिक कराई हूँ। तो बिल्कुल पिटारा तुझे यादें जमा करने की, पिक्चरें क्लिक करवाने का कितना शौक़ है ना, वो मैंने देखी हूँ। एजाज के साथ में जो पूरा एल्बम है ना, उसके अंदर सिर्फ तू आयत और एजाज, तू आयत और एजाज, बस यही है। क्योंकि दो बच्चों का उससे कोई लेना देना नहीं था, गोचू का लेना देना नहीं था। तो मेमोरी तो तू कितनी अच्छी बनाती है ना, वो मुझे बहुत अच्छे से पता है। अच्छा ये ये भी बोल रही थी कि मेरे निकाह के टाइम पे ना किसी का कैमरा था तो पिक्चर निकाल दी गई थी, लेकिन जब मेरी शादी थी तो हमारी कोई मेमोरी नहीं बनी, कोई पिक्चर नहीं निकली। अभी आपको थोड़े दिन पहले का याद होगा, गोचू गांव से आया था तो गोचू ने इसके हाथ में सीडी दिया, बोला ये लो हमारी शादी की सीडी। तो इसने बोली अरे ये तो ख़राब हो गई है, इसको साफ़ करवाना पड़ेगा, इसका कुछ करवाओ। याद है आप लोगों को? मतलब कि ये औरत कितना झूठ बोलती है। वो सीडी वाला क्लिप भी मैं ढूंढ के लगाऊंगी ऐसे रिएक्शन पे, आप लोग जाके देखना कि बाकायदा इसकी शादी के अंदर वीडियो शूटिंग रखी गई थी और ये क्या जता रही है कि फ़ोटो तलक के मेरी शादी में नहीं रखा गया था। कितना झूठ बोलती है ये औरत, के मुंह में छाले नहीं आते हैं, ये औरत के मुंह पे लानत नहीं बरसती है इतना झूठ बोलने पे। बरस तो रही है पिटारा तेरे मुंह पे लानत, तू गोचू की सास नज़र आती है, इतनी लानत बरस रही है फिर भी इतना झूठ, और वो भी अपने ही वीडियो में। पहले सीढ़ी दिखाती है फिर बोलती है एक पिक्चर तलक के नहीं है मेरी शादी की। ये क्यों नहीं बोलती है गोंचू तुझे पसंद नहीं है तो तूने सारी चीज़ों को ना दबा दी है, तू निकालना नहीं चाहती है, वो तेरे लिए ख़राब मेमोरी है जो कि तू बिल्कुल भी याद नहीं करना चाहती है। ये है असल हकीकत। एक काम कर पिटारा, जो तूने एजाज के घर वालों को मनाने के लिए उससे शादी करने के जो पिक्चर वगैरह क्लिक करवाई थी, निकाह की, कोर्ट मैरिज की है ना, तो वही पिक्चर लोगों को दिखा दे, बहुत व्यूज़ आएंगे। वो पिक्चर का तो तूने आज तक जिक्र तलक के नहीं किए, एजाज के साथ में तेरी निकाह की पिक्चर, वो पिक्चर क्यों छुपा के रखी है, वो दिखाना सबको, क्योंकि वो पिक्चर तेरे दिल के करीब है, है ना। तो वो पिक्चर दिखा देंगी और लोगों को पता चल जाएगा, तो सोच तेरा क्या रह जाएगा। तो वो पिक्चर की भी तूने मेमोरी बराबर बना के रखी है, वो पिक्चर का तूने नहीं बोली, क्योंकि मेमोरी बनाने का तो तुझे बड़ा शौक़ है ना। तो चल गोंचू के साथ ना सही है, एजाज के निकाह वाली पिक्चर दिखा दे। अब बात कर लेते हैं कि तैयबा और मुस्तफ़ा स्कूल जा रहे हैं और आयत स्कूल नहीं जा रही है, इसको वो ये होम स्कूलिंग करवा रही है। और जो ये लोग घूमते फिरते रहे हैं उसके वजह से स्कूल के बहुत नुकसान हो गया है। और अभी ये छः महीने तक लग के ये होम स्कूलिंग करवाएंगी और होम स्कूलिंग भी कौन करवाएगा, जो कि स्कूल में टीचर है ना वही करवाएंगी। ये सब है पिटारा के बयान। सबसे पहली बात तो पिटारा, जो औरत तेरे बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रही है ना कि होम स्कूलिंग करवा रही है। टीचर जो है वो स्कूल की है नहीं, वो घर में ट्यूशन देती है। ज़्यादातर उसका काम होता है कि बच्चों का बेबी सिटिंग करना जो होता है ना, उस तरह का वो काम करती है, ना कि वो बच्चों को पढ़ाती है। तो पढ़ाई कितनी अच्छी उसने करवाई है वो तो रिजल्ट दिख रहा है कि अब तू बच्ची को होम स्कूलिंग करवा रही है, ठीक है। और तूने जो शुरू में सिंपैथी ली थी, तूने बोली थी कि हस्बैंड नहीं पढ़ाने दे रहे हैं तैयबा को, और तैयबा को स्कूल से निकाल दिए है, और मेरे हस्बैंड नहीं चाहते थे कि वो पढ़े, उन्होंने पैसे अपनी शादी में खर्चा कर दिए, हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो हम लोगों ने तैयबा को स्कूल से निकाल दिए, है ना। सारा ब्लेम इसने घोंचू के ऊपर डाली थी तैयबा को स्कूल ना भेजने का। अब तो इसके पास में पैसा है, नौकर चाकर है, घोंचू चौबीस घंटा इसके पास है, सब कुछ इसके पास है। तो अब आयत को स्कूल ना भेजने का रीज़न, हाँ मतलब कि नुकसान हो गया है का क्या मतलब है? चलो खाड़ा हो गया है तो खाड़े तो तेरे दूसरे बच्चों के भी हुए हैं, उन लोगों को स्कूल भेजना और एक को स्कूल से निकाल देना, तो समझ आ गया आप लोगों को? ये इनकी है ना फितरत में है, इनके ऊपर है ना कोई लागू नहीं होता है कि बच्चों की पढ़ाई करवानी है, बच्चों को एजुकेशन देना है, ज़्यादा एजुकेशन पे ध्यान देना है, ये सब इनके करीब नहीं है, ये सब चीज़ें इनके लिए कोई मायने नहीं रखती है। लेकिन असल हकीकत क्या है वो बताना पिटारा, तूने क्यों निकाली बच्ची को स्कूल से? पहले तो तू रोती थी ना कि तुम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हो, घोंचू अच्छा नहीं है, अभी क्या हो गया, क्यों निकाली, असल वजह बता। क्या तेरी बच्ची फेल हो गई? उन लोगों ने बोला कि ये ये जो बोलते हैं ना इंटरव्यू लेना, इंटरव्यू के अंदर तेरी बेटी को आ, मतलब वो सब नहीं आ रहा है, जिसकी वजह से तेरी बेटी को उन लोगों ने निकाल दिए है। बोले हैं कि इसको थोड़ा बाहर से पढ़ाओ और थोड़ा सी इसको आ जाएगा, उसके बाद में फिर हम इसको स्कूल में लेंगे। मतलब कि तेरे सभी बच्चे फेल हो गए। मुझे तो सिर्फ तैयबा का पता चला था, यहाँ पे तो आयत का भी अब पता चल रहा है कि वो भी फेल हो गई है, उसको स्कूल से निकाल दिया गया है। और तू जानबूझ के दिखा रही है निकाल दिया गया है ताकि एजाज से तू पैसे वसूल कर सके, है ना, कि तेरी बेटी को देख ले मैंने स्कूल से निकाल दी और पैसा भेज तो मैं इसको स्कूल पढ़ाऊंगी, वरना मैं स्कूल नहीं पढ़ाऊंगी। और आप लोगों को पता ही है जो इन लोग के इसके बच्चों को जो ट्यूशन पढ़ा रही है, ये होम स्कूलिंग बोल के ट्यूशन को होम स्कूलिंग कर रही है। होम स्कूलिंग किसको बोलते हैं पिटारा? वो भी रजिस्टर होती है कि उनके पास में लाइसेंस होता है, वो लोग घर में होम स्कूलिंग करवाते हैं। वो भी होम स्कूलिंग भी घर नहीं होता है, वो अलग से एक छोटा सी खोले होते हैं और वहाँ पे होम स्कूलिंग चला रहे होते हैं वो। और ये जो तेरे बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रही है ना, ये कोई टीचर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ बेबी सिटिंग की तरह बच्चों को सिर्फ और सिर्फ तेरे बच्चों को पढ़ा रही होती है।
ना कि वो बहुत सारे बच्चे वहाँ पे पढ़ने जा रहे। और जिस तरह से तूने बोली है ना कि इतने सारे बच्चों के बीच में आयत को पढ़ाने की बजाय एक के ऊपर ज़्यादा तवज्जो देंगे, मीन्स के तू बता रही है तेरी बेटी फेल हो गई है, उसको स्कूल से निकाल दिया गया है, तूने ध्यान नहीं दी अपने बच्चों के ऊपर, तूने पेपर नहीं दिलवाई बच्चों को, तूने कोई एक्टिविटी नहीं करवाई, जिसके वजह से तेरी बेटी को स्कूल से निकाल दिया गया है। समझ आई? तू क्या समझ रही है? बेवकूफ़ समझ रही है? होम स्कूलिंग करवाएंगी तू, औकात बिगर की। यही बच्चों के नाम पे सिंपैथी ले लेके अय्याशियाँ करते फिरती है और बच्चों को पढ़ाना लिखाना ये सब गया भाड़ में। अभी तो तेरे को और खुशी हो रही होगी कि ना सुबह में जल्दी उठना पड़ेगा, ना बच्चों के तैयार करना पड़ेगा, ना उसको टिफ़िन देना पड़ेगा, ना छोड़ने जाना पड़ेगा, है ना। तेरे को तरास ना हो, बस तू इतना चाहती है। और ये आके अब बता रही है ना ऑडियंस को, हालांकि इसको पहले से पता था, पहले दिन से इसको पता था कि आयत स्कूल नहीं जाने वाली है, क्योंकि इसको देखो आप लोग, वो दोनों बच्चों की स्कूल की तैयारी करवाई, उनके कपड़े वगैरह सब कुछ ली, आयत का कुछ भी नहीं ली। क्यों नहीं ली? क्योंकि इसको पहले से ही पता था कि आयत स्कूल नहीं जा रही है, आयत को निकाल दिया गया है। हो सकता है कि कंप्लेंट भी हुई होंगी इसके स्कूल में, तो भी निकाले होंगे कि भाई जाओ ये छिछोरापना छोड़ो, अपने बच्चों पे ध्यान दो। तो पिटारा जो सच है वो आके तो तू बताएंगी नहीं, है ना, वरना लोग तुझे चप्पल से मारेंगे, लोग तेरे ऊपर थू थू करेंगे कि इतना पैसा कमाने के बाद में, जो बच्चों के नाम पे तू पैसा कमा रही थी, इतना पैसा कमाने के बाद में तूने उन बच्चों के लिए क्या की, है ना। यही लोग बोलेंगे ना। इसके लिए तूने अपनी औकात दिखाई और झूठ बोली आके। लानत पिटारा तेरे ऊपर। बाकी मैं तो बोलूँगी एजाज को तो कि तेरी बेटी है ना वो, जो कि प्रूफ हो चुका है, तो थोड़ी सी शर्म कर और अपनी बेटी को ना कानूनी तरीके से ले और उसको एक अच्छी लाइफ दे, वरना वो बनेगी दूसरी पिटारा, जो कि मैं खुद नहीं चाहती कि वो बच्ची बने। हम लोग तो उनके इसके बच्चों के लिए तक की अच्छी दुआ करते हैं कि इसका तो साया भी उनके ऊपर ना पड़े, इसके जैसे बनना तो दूर की बात है। तो आप लोगों को क्या लगता है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।